एक्सेस 3.4 का कोशन नमबर फर्स्ट कोशन नमबर फर्स्ट में हमें वही पेर ओब लीनियर एक्वेशन दे रखी है इनको सॉल्फ करना है लेकिन इसमें एक छोटा से ट्वेस्ट है इसमें हमें इसको को Elimination Method के साथ-सथ सब्स्ट्यूशन मेफटड से भी करना हैं डोनों मेफटड आपको आते हैं पहले की विदियोस नहीं देखिये किस दरा आते हैं तो पहले जाके वह देख ली जिए फैले मैं इसको Elimination Method से कर लेते हैं हम इसको तो यह होगा equation number one यह हो गया equation number two elimination method में पता है किसी एक variable को eliminate करना पड़ता है तो मैं equation number one को two से multiply करता हो तक ही मैरे एक्सक्रफिशन क्या हो जाता है eliminate कर दूगा मैं तो multiply equation one by two equation one को two से multiply करा तो से multiply करा तो यह हो गया 2x plus two y is equals to 10 या गई मेरी equation number 3 equation कर सकते हैं की बात है दोनों जब आप एंड में सॉल करेंगे आंचर सेम ही आएगा सब्ट्रेक्ट कि एक्वेशन टू फ्रॉम थ्री में कुशन टू में से थ्री को में सब्ट्रेक्ट टू एक्स माइनस थ्री वाइज इस इकल स्टू फोर टू प्लस टू यह एकश्ट टैन साइन चेंज यह कैंसल आउट यह रहागया माइनस वाइनस का सिक्स माइनस ए माइनस था तो वाई की वैल्यों मेरे पास आच चुकिए सिक्स वाई फाइज इस वाई की वैल्यों को पुट कर दूँगा एक्वेशन नमबर वरन टू यहां थ्री रख दीजीए एक्स के लिए उड़ी आ जाएगे मैं वन मेरा रख देता हूं बहुत छोटी सी कुछिन 1 इसलिए पुट धी वैल्यों कि ओफ एक वाई हमने वाई का लिए डालियरा यडीन वह एक स्वाइज एक्स और लिए फाइव एक्स ऐसन यह फाईव एक्स है एसल व लिए 5x plus 6 is equal to 25 तो यह एक्स 5x is equal to 19 तो एक्स के लिए हो गई 19 by 5 19 के सब्सक्राइब माइनस का हो गया 25 में 6 गए तो 19 आगे मुल्टीप्लाइब का तो दूरा के डिवाइड हो गया फिर पस वाई की वैल्यू हो गई एक्स की वैल्यू आगई ये हमने ilymination method करए अब हम सब्सक्रीशन मैथर देखते हैं पहले यह देख लिए हमने समझा अब सभ्सक्राइब करते इन्हीं तो equation को लेकर सब्सक्रीशन मैंथर स्वाल इसको सब्सक्राइब से किसी एक equation को ले लो उसमें से एक variable की value निकाल दो तो मैं equation one ले लेता हूँ from equation one equation one क्यों ले रहा हूँ कि equation one बहुत छोटी सी equation आसने से किसी की value निकाल लिजे मैं x की निकाल रहा हूँ तो आगए five minus y यह मेरे पास आगए equation number three is x की value को equation number two में रख दीजिए put the value of x in equation two equation two में रख लीजिए जब two में रखी तो two y minus five यह आगए मेरे पास equation बस इसको solve कर लेता है y की value find out हो जाएगी 10 minus two y minus three y is equals to four is equals to four 10 minus four is equals to five y तो y की दो value आगए वो आगए six by five मेरे पास y की value हो गए इस y की value को उठागे equation number किसी भी equation में रख लो आपका answer आदेगा equation third में रखेंगे actually इसको put the value of y in equation third equation third में क्यों हो ताकि हमें x की value निकल दे क्यों यह x की equation है x is equals to five minus six by five तो एक है x is equal to 25 minus six by five एक चीज़ अगर आपने observe करी हो मैंने पहले भी का था आपको जब elimination method में एक वीडियो बनाई थी elimination method के उपर उसमें मैंने बताया था कि आप कोई साभी method लगा है चाहिए cross multiplication method लगा है substitution method लगा है elimination method लगा है x और y की value same हैगी अगर pair of linear equation सेम होगी तो अगर यह pair of linear equation है इसमें हम कोई भी method लगा है एक्स और y की सेम आती है substitution method से हमने करा तो हमारे पास x की value यह आ गई हमने इससे बहले elimination method से किया था तब भी हमारी x की value same आई थी यह एक्स की value अलग अलग नहीं आती अगर आपकी सेकेंड पार्ट यह equation दे रखी हैं इसको equation number one बोल दिया है इसको equation number two आप चाहें तो बोल सकते हैं लेकिन अभी नहीं बोल रहा हूं क्यों क्योंकि और ज्यादा simplify होड सकती है equation हमने अभी तक काफी सारे substitution method यहां जितनी system equation देखी है उसमें एगर common आ रहा है तो समें कमण आ रहा है तो equation यह बन गई एक्स माइनस उपन गई इसको मैं equation number two नाम दे दूंगा यह मीरी equation number two हो गई यह मेरी equation one हो गई पहले मैं elimination methods कर रहा हूं elimination method से कर रहा हूं using elimination method कि एलिमनेशन मेथड से कर रहा हूं तो फ्रॉम एक्वेशन वन और एक्वेशन टू में अगर मैं देखूं मुझे कोफिशन्ट सेम करना है तो मैं एक्स का कर सकता हूं वाय का भी कर सकता हूं अच्छा एक चीज में आपको बता दूं जरूरी नहीं आप सब्ट्रेक्ट ही क हम क्या करते हैं एक्व का कोफिशन सेम करते हैं कई बार एकविशन से ऐसे ले ले लेता है अब तो वह बढ़ी बात नहीं एड़ी भी सब्रक रiblch स耶न करते हैं और पική सब्सक्राइबार लिमियों करते हैं कि इसको फ्रीस करते हूं ताकि मेरा एक बाट हो दे dovग्त सब्ट्रेक्ट करके एलिमिनेट कर देंगे मल्टिप्लाइए एक्वेशन टू बाय थ्री एक्वेशन टू को थ्री से मल्टिप्लाइए कर दिया तो जब करा तो यह हो गया 3x-3y 3 sanity कोई से कोई सब्रें की विखेशन कर दिया खोजों कोई बड़ी बात नहीं है तो फिलस फोर यूसें 10 3x-3y is equal to 3 यह माइनस यह प्लस यह माइनस यह कैंसल आउट यह सेवन यह सेवन यह सेवन तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई 1 10 में से 3 गए 7 4 प्लस 3 7y तो y की वैल्यू आ गई 1 अब इस y की वैल्यू उठा गए किसी वैकी एक्वेशन में रख दीजी है तो मैं equation 2 में रख देता हूं क्यों कि यह बहुत छोटी सी equation है तो आसानी से मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी put the value of y in equation 2 equation 2 में रख ली क्यों क्यों equation 2 बहुत छोटी सी है x-1 is equal to 1 x is equal to 2 x की value आ गए 2 y की value आ गए 1 यह हमने कर रहा है elimination method अब इस equation को यही pair of equation को हम substitution method से भी देखते किस तरह होता है अब substitution method से देखते हैं वह ही equation number 1 equation number 2 लेकिन अब मैं जो लगा रहा हूं हम वह लगा रहा हूं substitution method substitution method हमें कहता है पर एक equation ले लो तो मैं equation number 2 ले रहा हूं from equation 2 x की value निकाल लेता हूं तो x के लोगई 1 plus y इसको equation number 3 नाम देदिया इस x की value को उठा गए equation number 1 में put कर देता हूं put the value of x in equation first equation 1 में रख ली तो यह हो गया 3 1 plus y plus 4y is equal to 10 यह हमार पर equation आ गई इसको solve करके पस y की value निकाल देंगे 3 plus 3y plus 4y is equal to 10 7y is equal to 7y की value आ गई 1 यह plus का था उदर आगे minus का होगे उनको add कर लिये like terms को और y की value हमारे पर आगई 1 put the value of y y की value उठा गए equation number 3 में रख देंगे क्यों क्यों हमें x की value निकाल नहीं है put the value of y in equation third equation है x is equal to 1 plus y x is equal to 1 plus 1 x की value आगे 2 वही मैंने आपको पहले भी इससे पहले वाले फर्स पार्ट नहीं यह बताया था x और y की value chain नहीं होंगे क्यों नहीं होंगे क्योंकि method कोई भी हो values वेरियेबल की values हमेशा सेम रहती है पहले elimination method से भी value है रहती substitution method से भी यही values आ रही है question number first का fourth part हम सीधा fourth part कराने third part आपको खुद करना है आप जितना ज्यादा प्रॉपर फॉर्म में नहीं हम इनमें LCM अगर लेकर equation number one फिर equation number two नाम देंगे तो LCM ले लेते हैं यह हो गया 3x plus 4y is equal to minus 6 यह मेरी आगई equation number one यह आगई equation यह हो गया 3x minus y is equal to nine यह आगई मेरी equation number two फिर बाद दो equation आ गई के इसमें elimination method लगाइंगे, subtraction method लगाइगे पहले elimination method लगाते हैं तो using elimination method आपको बताना पढ़ेगा examiner को कि आप पहलेchaüm method लगा रहे आप पहलेcha Stream method लगा रहे हैं आप 03 आप mention करते कि की ही आप कॉन सा method लगा है ? अप 34дж नमबररे और brush के कोफिशन जो हैं वो सेम तो मुझे कुछ मैं करने की जरूत नहीं मुझे ही निए कर देखो तो कि सब्त्रेक्ट एकोशन तू फ्रॉम वन इकोशन टू में से इकोशन बनाइन उस उसमा नइस इकप्स प्लस फूर माइनट सिग्स यह प्लस का माइन मैननस यह चैंसल गए तो रह गया फोर मैनस माइनस फाइब नाइन प्लस 6 15 तो वाई की value आगई माइनस का 3 फिर वाई की value कितनी आगई माइनस का 3 9 6 15 माइन मेनस प्लस साइन माइनस का आज़ा गया यह सब आपको आना चाहिए तो y की value आगई माइनस का 3 अब यह फाना जागा हम किसी यह कि तो मैं अगर द्यान से देखऊ तो मैं equeosin 2 में रख लीता इसमें minus की चीज़े में प्लस की चीज़े तो यह ज़द्धा असान है और वाय in equation 2 equation 2 में रख ली 3x minus minus का 3 is equals to 9 3x plus 3 is equal to 9 x is equal to 6 by 3 तो x की वेल्यू आगे 2 y की वेल्यू आगे माइनस 3 यह 2 कैसे ही कि प्लस का तो दोर आगे माइनस का हो गया 6 हो गया मुल्टिप्ला का डिवाइड हो गया तो x की वेल्यू आगे 2 y की वेल्यू आगे माइनस 3 अभी तक सिर्फ हमने एलिमिनेशन मेथड किया है अब हम सब्सुईशन मेथड इस पर अपलाय करते हैं अब सब्सुईशन मेथड देखते हैं सब्सुईशन मेथड किस तरह होता है तो मैं equation 2 में से y की वेल्यू निकाले ता हूँ from equation 2 equation 2 लिया तो y की वेल्यू आ गई यह कितनी आगे 3x-9 is equal to y यह वाई की वेल्यू आ चुकी है वाई की वेल्यू इसको equation 3 नाम दे दिया वाई की वेल्यू उठागे equation नमर 1 में रख लेते हैं put the value of y in equation 1 equation 1 में रख लेते हैं equation 1 में रख लेते हैं minus 36 is equal to minus 6 4 9 36 4 3 12 12 x आ गया यह हो गया 15 x यह हो गया minus 6 plus 36 15 x is equal to 30 तो x की वेल्यू आ गए 2 x की वेल्यू मेरे पस आ गए 2 मेरे पास x की वेल्यू आ चुकी है हम मुझे y की वेल्यू find out करनी है x की वेल्यू को हम equation 3 में रख लेते हैं put the value of x क्यू रख एक्विशन नुमर 3 में ताकि हमारे पस किसकी वेल्यू आ जाए यह है 3 x minus 9 is equal to y 3 multiply 2 minus 9 is equal to y 6 minus 9 is equal to y minus 3 y की वेल्यू कितनी है minus 3 y की वेल्यू मेरे पास आ गए minus 3 x की वेल्यू मेरे पास आ गए 2 equation same आनी चाहिए equation same है तो variables की value हमेशे same आती है then जाए चसी कुपक कि वे खास if you झाल झाल